जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सीए जतिन तागरा और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कैसे Indian chartered accountant CPA Australia की डिग्री ले सकते हैं। और इनिशियल लेवल पर हमें जो डिग्री अवार्ड करी जाएगी उसका हमारे सीए इंस्टीट्यूट के साथ म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट है CPA Australia के साथ, जो आपको डिस्प्ले पर दिख रहा है और ये CPA Australia की वेबसाइट पर भी अवेलेबल है और साथ में जो हमारा ICAI है उसकी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। तो सबसे पहले पाथवे के अंदर हम डिस्कस करके चलेंगे कि कैसे आप CPA Australia की मेंबरशिप ले सकते हैं। तो सबसे पहले एक चीज़ हमें ये क्लियर होनी चाहिए कि हमें Indian Chartered Accountant होना है। तो स्टेप वन हो गया कि सबसे पहले आपको एलिजिबिलिटी डिटरमाइन करना है। कैसे कि आप एक मेंबर हैं गुड स्टैंडिंग में, यानी आपके अगेंस्ट में कोई डिसिप्लिनरी सैंक्शन या इन्वेस्टिगेशन नहीं होनी चाहिए। और अगेन आप certificate with good member of good standing है, उसके लिए ICAI आपको एक सर्टिफिकेट भी इशू करता है जिसको अप्लाई करना होता है ऑनलाइन, जो हम आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बता के चलेंगे कि वो कैसे अप्लाई करना है। Then उसके बाद वो ये बता रहे हैं कि आपने जो ICAI की मेंबरशिप है वो किसी और एमआरए के थ्रू ना ले रखी हो, मतलब आपको पढ़ लिख कर ही जो इंडियन स्टैंडर्ड्स हैं उसके हिसाब से ही आपके पास सीए की डिग्री होनी चाहिए, अदरवाइज आप इस एलिजिबिलिटी के अंदर स्टेप वन के अंदर आप फॉल नहीं करेंगे। तो यानी वो कह रहे हैं ICAI एग्जाम कर कंप्लीट होना चाहिए, आपका आर्टिकलशिप कंप्लीट होना चाहिए, और ये बीच में एंड लगा हुआ है। एंड का मतलब है कि आपके पास जो सी, CPA Australia की यूनिवर्सिटी डिग्री है वो रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए आपके पास, यानी आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, यानी इन दोनों कंडीशन, और आपके पास पाँच साल का प्रोफेशनल Accounting का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यानी अगर आप फ्रेशली क्वालिफाइड यानी न्यूली क्वालिफाइड Chartered Accountant हैं, then उसके बाद आपको बेसिकली क्या चाहिए कि आप ग्रेजुएट भी हों। अब अब लोगों के मन के अंदर क्वेश्चन आता है कि हाँ कि मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से हूँ तो मेरी ये जो डिग्री है is it eligible और नॉट। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मैं चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ से हूँ। Again that degree is equally uh, eligible for the uh, application and it can also fall under this category. या आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इन दोनों में से एक ऊपर वाली कंडीशन सर्टिफिकेट, यानी अगर मैं समअप करूंगा सर्टिफिकेट ऑफ आपके पास गुड स्टैंडिंग होना चाहिए नंबर वन, कोई आपके ऊपर डिसिप्लिनरी एक्शन पेंडिंग नहीं होना चाहिए। Then उसके बाद आपका सीए, तो आप ऑब्वियसली बात है कि आप सीए करके ही आएंगे। Then आपके पास या तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए या आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ये स्टेप वन हो गया। Then इसके बाद आप इससे आप एप्लीकेशन, यानी ये जो लिंक है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा, वहां पर आपको जाकर अप्लाई करना है। अप्लाई करने में आपको सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जो आपके होंगे वो अपलोड करने होंगे, जिसमें आपकी मार्कशीट्स भी आ जाएगी, एक सर्टिफिकेट ऑफ गुड स्टैंडिंग भी आ जाएगा, एंड then उसके बाद ऑनलाइन पेमेंट होगी। दस से पंद्रह दिन लेंगे आपके ये स्टेप्स को वेरीफाई करने के लिए, एंड then उसके बाद आपको cpa का आपका कोर्स के अंदर एंट्री हो जाएगा। आपके सारे के सारे पेपर एग्जाम्प्ट है एक्सेप्ट टू पेपर्स। कौन कौन से टू पेपर्स हैं? Better practice in governance and accounting accountability online होगा आपका ये वाला पेपर, बट ये आपका ग्लोबल स्ट्रेटजी एंड लीडरशिप, ये हम एक और वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर इसका पूरा करिकुलम डिस्कस करेंगे, कैसे इसे पढ़ना है कैसे नहीं पढ़ना है। We are also going to discuss that thing. Then आपको ये दो पेपर क्लियर करने हैं, then आपको cpa की डिग्री मिल जाएगी। बट अब आपके मन में थोड़े से क्वेश्चन और आएंगे कि जैसे आप India के अंदर प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्या आप Australia के अंदर प्रैक्टिस कर सकते हैं? तो इसका जवाब है नहीं, आप Australia के अंदर जाकर प्रैक्टिस, कोई साइनिंग पावर आपके पास नहीं आएगी। उसे जानने के लिए हम एक नेक्स्ट वीडियो डिटेल बनाएंगे कि आपको कौन-कौन से पेपर देने हैं, आ, अगर आपको वहाँ पर जाकर अपना सर्टिफिकेट साइन करना है या ऑडिट्स करनी है तो उसके लिए हम एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। I think आपको ये वाली वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये पसंद आती है प्लीज़ आप इसे लाइक करिए एंड then share करिए, सो that कि आपके जो दूसरे सीए फ्रेंड्स हैं उन्हें भी पता लग जाए कि CPA Australia के लिए, Indian Chartered Accountants के लिए क्या-क्या अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, कितना ईजी है इसे करना। और नए हैं तो चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thank you.